गुरु प्यारी साध संगत जी, प्रेम से कहना धन निरंकार जी। कर्मों की दौलत। एक राजा हुआ करता था। उसने अपने राज्य में जनता से क्रूरता करके बहुत सी दौलत इकट्ठा की और आबादी से बाहर जंगल में एक सुनसान सी जगह पर बनाए गए तहखाने में खुफिया तौर पर छुपा दिया। खजाने की सिर्फ दो चाबियाँ थीं, एक चाबी राजा के पास और दूसरी उसके खास मंत्री के पास थी। इन दोनों के अलावा किसी को भी उस खुफिया खजाने का राज मालूम नहीं था। एक दिन किसी को बताए बगैर राजा अकेले अपने खजाने को देखने निकला। खजाने का दरवाज़ा खोलकर वह अंदर दाखिल हो गया और अपने विशाल खजाने को देख देख कर खुश होने लगा। उसी समय मंत्री भी उस इलाके से निकला और उसने देखा कि खजाने का दरवाज़ा खुला हुआ है। वह हैरान हो गया और सोचा कि कहीं कल रात को जब वह खजाने देखने आया था, तब शायद खजाने का दरवाज़ा खुला रह गया होगा। उसने जल्दी जल्दी खजाने का दरवाज़ा बाहर से बंद किया और वहाँ से चल दिया। उधर खजाने को निहारने के बाद जब राजा संतुष्ट हुआ और दरवाजे के पास आया तो देखा कि दरवाज़ा तो बाहर से बंद है। उसने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटना शुरू किया, पर वहाँ उस जंगल में उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। राजा चिल्लाता रहा, पर अफसोस कोई न आया। वो थक हार कर खजाने को देखता रहा। राजा अब भूख और प्यास से बेहाल होकर पागलों सा हो गया। वो रेंगता रेंगता हीरों के संदूक के पास गया और बोला, ए दुनिया के नायाब हीरो, मुझे एक गिलास पानी दे दो। फिर मोती और सोने चांदी की संदूकों के पास गया और बोला, ए मोती चांदी सोने के खजाने, मुझे एक वक्त का खाना दे दो। राजा को ऐसा लगा कि हीरे मोती उससे बोल रहे हो कि तेरी सारी ज़िंदगी की कमाई तुझे एक गिलास पानी और एक समय का खाना नहीं दे सकती। राजा भूख से बेहोश होकर गिर गया। जब राजा को होश आया तो सारे मोती हीरे बिखेर कर दीवार के पास अपना बिस्तर बनाया और उस पर लेट गया। वो दुनिया को एक पैगाम देना चाहता था, लेकिन उसके पास कागज़ और कलम नहीं थी।
राजा ने पत्थर से अपनी उंगली फोड़ी और बहते हुए खून से दीवार पर कुछ लिख दिया। उधर मंत्री और पूरी सेना लापता राजा को ढूंढते रहे, पर जब बहुत दिनों तक राजा ना मिला तो मंत्री राजा के खजाने को देखने आया। उसने देखा कि राजा हीरे जवाहरात के बिस्तर पर मृत पड़ा है। राजा ने दीवार पर खून से लिखा हुआ था, ये सारी दौलत मुझे एक घूंट पानी और एक निवाला नहीं दे सकी। यही अंतिम सच है। आखिरी समय साथ केवल कर्मों की दौलत जाएगी। चाहे आप कितनी बेईमानी से पैसे, हीरे, सोना, चांदी इकट्ठा कर लो, सब यहीं रह जाएँगे। संतों प्रेम से कहना, धन निरंकार जी।